सो हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs 4U में। सो इन this video हम लोग बात करने वाले साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले FCI WATCHMAN एग्जाम के लिए हो चाहे फिर ICAR Technician के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले साइंस के पर्सपेक्टिव से। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी किसी क्वेश्चन को लेकर आपके मन में कोई डाउट्स होता है या फिर कोई सुझाव होता है तो कमेंट सेक्शन ऊपर रहता है, जैसे मैं अपने हर एक वीडियो में बोलता हूँ, कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर देना। ओके, सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पहले नंबर के क्वेश्चन की, पहला नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है? क्या डीजल है, पेट्रोल है, हाइड्रोजन है या फिर कोयला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number three is the correct answer हो जाएगा, यानी कि <clears throat> जो न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है वो है हाइड्रोजन। बाकी डीजल, पेट्रोल और कोयला से बहुत अत्यधिक मात्रा में जो पर्यावरण, जो हमारा एनवायरनमेंट है वो पॉल्यूटेड होता है। अगला नंबर का सवाल देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर दूसरा है। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण पैदा करेगा। देखिए क्वेश्चन वही है, थोड़ा सा बस इसको चेंज करा गया है, है ना, थोड़ा सा इसका जो आ, आ, बताने का तरीका है, पूछने का तरीका है वो थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। डायरेक्टली इसका आंसर बता देता हूँ, इसका डायरेक्टली आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, hydrogen ही होने वाला है। अगला नंबर का सवाल सुनिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा जैव संसाधन नहीं है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव संसाधन नहीं है। क्या कोयला है, पेट्रोल है, खनिज है या फिर प्लांट्स है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number three is the correct answer, यानी कि जो खनिज है वो जैव संसाधन नहीं है। अब आप पूछेंगे कि सर कोयला, पेट्रोल, पैदा है ये तो समझ आता, लेकिन खनिज भी तो, लेकिन देखिए खनिज इसलिए नहीं है आ, क्योंकि ये बेसिकली माइंस जो आपका यहाँ पे जो खाने पीने वाला है ना, जिसमें आ, जो मिनरल्स मिलता है किसी प्रोडक्ट में, उसके बारे में यहाँ पे मेंशन किया गया है। अगला नंबर का सवाल सुनिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा गुण संयोजकता के साथ बदलता है। आपको बताना है इनमें से कौन सा गुण संयोजकता वैलेंसी के साथ बदलता है। क्या तुल्यांकी भार है ना, इक्विवेलेंट वेट, या फिर डेंसिटी सघनता, वॉल्यूम आयतन, या फिर प्रेशर दबाव है ना। तो आपको बताना है। तो चलिए इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, यानी कि इक्विवेलेंट जो वेट है, तुल्यांकी भार है, वो जो संयोजकता के साथ बदलता है, है ना, वैलेंसी के साथ बदलता है। अगला नंबर यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि इनमें से क्या जल प्रदूषण का मूल कारण नहीं है। आपको बताना है इनमें से क्या जल प्रदूषण का मूल कारण नहीं है। Which is not a primary source of water pollution, industrial waste औद्योगिक कचरा, या फिर रेडियो एक्टिविटी वेस्ट रेडियोधर्मी कचरा, या फिर एग्रीकल्चर वेस्ट कृषि कचरा, या फिर खनन का कचरा माइनिंग वेस्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number three is the correct answer, यानी कि जो एग्रीकल्चर वेस्ट है, जो कृषि कचरा है, वो जल प्रदूषण का मुख्य कारण नहीं है। अब आप लोग पूछेंगे कि सर इसमें भी तो खेती में छिड़काव होता है दवाइयों दवाई का, रासायनिक कीटनाशक और रासायनिक रासायनिक खाद वगैरह का, तो इसमें पॉल्यूशन का कारण नहीं है, मतलब कि क्यों ये जल प्रदूषण का कारण नहीं है, तो इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो दिया गया ऑप्शन है ना, औद्योगिक कचरा, रेडियोधर्मी कचरा और खनन कचरा, जो इन जो तीन तीन सेक्टर है इनमें से <clears throat> जो पॉल्यूशन निकलता है, जो कचरा निकलता है, जो वेस्ट निकलता है, इनसे अत्यधिक मात्रा में जल जो है प्रदूषित होता है। बाकी इनमें क्या है, आ, क्योंकि इनमें खेती में टाइम टाइम पे क्या है दवाई वगैरह का यूज़ होता है, तो जो मतलब एक लेवल तक ही पॉल्यूटेड होता है ना एयर, मतलब सॉरी जो जल है वो वाटर है वो उतना इनके कंपेरिजन में कम होता है, इसलिए यहाँ पे जो जल प्रदूषण का मूल कारण जो नहीं है वो है एग्रीकल्चर वेस्ट। ओके, सो अगला नंबर का सवाल सुनिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे है, थोड़ा सा क्वेश्चन घुमावदार है, बाकी क्वेश्चन भी शानदार है। किसी वस्तु पर दाब बढ़ाने पर वस्तु का आयतन खाली स्थान है और फिर उसका घनत्व खाली स्थान है, तो इसका है ना क्या <clears throat> बढ़ता है बढ़ता है या फिर बढ़ता है घटता है या फिर घटता है बढ़ता है या फिर घटता है घटता है। तो देखिए इस क्वेश्चन को जब आप आराम से पढ़ेंगे, थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे ना, तो आपके दिमाग में आराम से बैठ जाएगा पूछना क्या चाह रहा है। ओके, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि किसी वस्तु पर दाब बढ़ाने पर वस्तु का आयतन पहले घटता है और फिर उसका घनत्व बढ़ता है, ऐसे हो जाएगा। ओके, सो अगला नंबर का सवाल सुनिए। अगला नंबर का सवाल थोड़ा सा फिजिक्स का कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन लग सकता है कि शक्ति का आयामी सूत्र क्या है। आपको बताना है शक्ति का आयामी सूत्र क्या होगा, M L two T minus three या फिर M two L two T minus two या फिर M L three T one T minus one या फिर M L two T three. इसका सही आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला इसका सही आंसर हो जाएगा M L two T minus three. Okay, so अगला नंबर का क्वेश्चन देखिए। अगला नंबर का क्वेश्चन काफ़ी शानदार, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि वेरियस एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, थोड़ा सा पैटर्न चेंज करके, बाकी काफ़ी अच्छा शानदार है कि लाइकेन लाइकेन खाली स्थान का सबसे अच्छा सूचक होता है। क्या लाइकेन एयर प्रदूषण का है ना, एयर पोल्यूशन का सबसे अच्छा प्रदूषक हो, मतलब सूचक होता है, या फिर वाटर पोल्यूशन का, मृदा प्रदूषण का, या फिर ध्वनि प्रदूषण का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number one is the correct answer, यानी कि जो हमारा लाइकेन होता है वो वायु प्रदूषण का सबसे अच्छा सूचक होता है। अभी ये अच्छा सूचक क्यों होता है, एक चीज़ आपके आपको एक चीज़ बता दूँ लाइकेन के बारे में कि जहाँ पर भी जो लाइकेन है ना वो पाया जाता है, वहाँ पर अगर लाइकेन कहीं वातावरण में जहाँ पे अगर उपस्थित है, मतलब वो एरिया, वो इलाका आपके रहने के लिए बहुत सेफ है, क्योंकि वहाँ पे बहुत कम ही डस्ट होगा, तभी वहाँ पे लाइकेन ज़िंदा है। और जहाँ पे लाइकेन उपस्थित नहीं है, अगर ये मृत अवस्था में पाया जाता है तो वहाँ पे समझ लीजिए वहाँ पे एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। अगला नंबर का सवाल देख लीजिए। अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन बायोडिग्रेडेबल है? क्या एल्यूमिनियम का डब्बा है, पॉलीथीन की थैली है, गाय का गोबर है, या फिर डीडीटी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number three is the correct answer, यानी कि जो गाय का गोबर है वो बायोडिग्रेडेबल है। अगला नंबर का सवाल सुन लीजिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे आपसे पूछा गया है candela is the measurement unit of which of the following. आपको बताना है कि कैंडेला किसके किस, जो कैंडेला है वो किसकी इकाई है, किसको मापने की इकाई है? क्या एनर्जी ऊर्जा को, ल्यूमिनस इंटेंसिटी ज्योति तीव्रता को, या फिर स्पीड गति को, या फिर इलेक्ट्रिसिटी यानी कि विद्युत को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number two is the correct answer, यानी कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी को मापने की इकाई है कैंडेला। ओके, सो अगला नंबर का सवाल सुनिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे आपसे पूछा गया है, बर्फ का, बर्फ की गुप्त संलग्न, गुप्त संलग्न उष्मा खाली स्थान है। आपको बताना है कि बर्फ की जो गुप्त संलग्न उष्मा होती है, हीट फ्यूजन है ना, मतलब लेटेंट हीट फ्यूजन आपको बताना है कितनी होती है। क्या पैंसठ कैलोरी ग्राम होती है, या फिर चौवन कैलोरी ग्राम होती है, या फिर बारह कैलोरी ग्राम होती है, या फिर अस्सी कैलोरी ग्राम होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, option number four is the correct answer, eighty है ना, अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम इसकी जो <clears throat> बर्फ की गुप्त संलग्न ऊष्मा होती है, है ना। अगला नंबर का सवाल देख लीजिए। अगला नंबर यहाँ के आपसे पूछा गया है कि ओजोन क्षयकारी पदार्थ है। आपको बताना है कि ओजोन क्षयकारी पदार्थ कौन सा है। I hope आप सबने अगर टेंथ तक पढ़ाई करी है तो आप सबने पता होगा, है ना। बेसिक साइंस का क्वेश्चन होता है साइंस पोर्शन के पर्सपेक्टिव से। देन uh, क्या कार्बन डाइऑक्साइड होता है, या फिर सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, या फिर H F S, H F C S यानी कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन होता है, या फिर अमोनिया होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer, यानी कि आंसर नंबर जो सेकंड है वो करेक्ट आंसर हो जाता है कि ओजोन का जो हमारा ओजोन लेयर होता है उसमें सबसे ज़्यादा अगर उसको कोई अफेक्ट करता है, अगर कोई पॉल्यूटेड करता है, कोई प्रभाव डालता है, तो वो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि सी एफ सी। ओके, सो अगला नंबर का सवाल देख लीजिए। अगला नंबर का सवाल थोड़ा प्रैक्टिकल है लेकिन काफ़ी अच्छा, काफ़ी शानदार है कि कार का पानी में तैरता क्यों है जबकि लोहे की कील डूब जाती है। काफ़ी लॉजिकली और काफ़ी साइंस पर पर्सपेक्टिव से जानने लायक क्वेश्चन है ना। वेरियस टाइप से आप इसमें से साइंस की थियरी निकाल सकते हैं कि कार्क पानी में क्यों तैरता है जबकि लोहे की कील डूब जाती है। ऑप्शन नंबर पहला सुनिए, क्या कार्क की तैरने की क्षमता के कारण, या फिर दोनों पर समान बल लगने के कारण, या फिर उनके रूपों में अंतर के कारण ऐसा होता है, या फिर उनके घनत्व में अंतर के कारण होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number four is the correct answer, यानी कि उनके घनत्व में अंतर के कारण जो कार्क होता है वो पानी में तैरता है जबकि लोहे की कील जो है डूब जाती है। अगला नंबर का सवाल देख लीजिए। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर है ना कि निम्नलिखित में से कौन से मिश्र धातु का उपयोग चुंबक बनाने में किया जाता है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस मिश्र धातु का उपयोग चुंबक बनाने में किया जाता है। ड्यूरल ड्यूरालुमिन का, या फिर स्टेनलेस स्टील का, या फिर एल्निको का, या फिर मैग है ना मैग्नालियम का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा है ना, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा option number three is the correct answer, या फिर यानी कि एल्निको का प्रयोग किया जाता है, है ना, जो एल्निको मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है चुंबक बनाने के लिए। तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope आप सबने ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। बाकी किसी क्वेश्चन को लेकर आपके मन में कोई डाउट होता है, कोई डेब्यूट होता है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना, मैं उसका सवाल का जवाब आपको दे दूंगा। ओके, तो फिर चलिए यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सबको bye bye, have a great day, जय हिंद, वंदे मातरम।